Hey guys, welcome back to Study Medium channel. जो लोग bsc nursing entrance exam की तैयारी करें उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम लोग पढ़ रहे हैं ह्यूमन बॉडी, जिसमें से एक वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया, आप जाके देख सकते हो। प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। और इसको पहले मैं पूरा कॉन्सेप्चुअल बता दूंगा, उसके बाद ही इसका ऑब्जेक्टिव लाऊंगा आपके सामने। तो चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन के साथ। तो पहला क्वेश्चन है, ब्लड बैंक में रक्त का कितना तापमान पर सुरक्षित रखा जाता है? मतलब ब्लड बैंक में रक्त को रखा जाता है तो वहाँ पे कितना तापमान होता है? तो इसका आंसर होगा फोर डिग्री सेल्सियस। फोर डिग्री पे ही अगर हम रक्त को रखेंगे तो इसको ज़्यादा टाइम तक सुरक्षित रख पाएंगे, और इससे ज़्यादा कम होगा तो फिर इसमें दिक्कत हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरे शरीर में एक बार रक्त परिसंचरण करने में कितना समय लगता है? तो आपको पता होगा कि ये हमारे हृदय हैं, ये चार चैम्बर में होते हैं। तो यहाँ से रक्त पंप होता है, पूरा शरीर के सारे भाग तक पहुँचने के बाद वापस यहाँ पे आते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस करने के लिए कितना टाइम लगता है एक बार? तो ये एक से डेढ़ मिनट का टाइम लगता है। ठीक है, एक से डेढ़ मिनट में ये पूरा शरीर में एक बार पंप हो जाता है और वापस हृदय में आ जाता है। मतलब यहाँ से शुद्ध रक्त जाके फिर वापस अशुद्ध रक्त यहाँ पे आके मिल जाता है। तो एक से डेढ़ मिनट में ये पूरा प्रोसेस हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिम्फोसाइट्स रक्षा करती है, तो ये रोगाणुओं से हमारी रक्षा करती है। ठीक है, नेक्स्ट है, मानव शरीर में रुधिर स्कंदन में किस खनिज की भूमिका महत्वपूर्ण होती है? इसका नाम है कैल्शियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच स्तर होता है, तो ये एग्जैक्ट होता है सेवन पॉइंट थ्री फाइव से सेवन पॉइंट फोर फाइव। ठीक है, लेकिन जनरली एग्जाम में आपको सेवन पॉइंट फोर देखने को मिलेंगे, ये पीएच मान होते हैं। एग्जैक्ट आप देखोगे सेवन पॉइंट थ्री फाइव से सेवन पॉइंट फोर फाइव के बीच में होता है पीएच। नेक्स्ट है, एक स्वस्थ मनुष्य में प्रति हंड्रेड एम एल खून में कितना ग्राम हीमोग्लोबिन पाया जाता है? तो ये बारह से सोलह ग्राम। अगर आप देखोगे बारह टू सोलह ग्राम हीमोग्लोबिन पाया जाता है पर हंड्रेड एम एल खून में, और ये वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, फाइब्रिनोजन जो रुधिर स्कंदन से संबंध है वो कौन उत्पन्न करता है? तो ये फाइब्रिनोजन जो प्रोटीन्स है जिससे रुधिर का थक्का बनता है, ये यकृत सेक्रेशन करता है इसका। ठीक है, नेक्स्ट है, जब रक्त में ऑक्सीजन की सांद्रता में कमी आती है तो श्वसन की गति बढ़ जाती है। जब ऑक्सीजन की सांद्रता कम हो जाएगी तो श्वसन बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि श्वसन बढ़ने पर आप स्पीड ऑक्सीजन लोगे, तो जब स्पीड ऑक्सीजन लोगे तो वहाँ पे जो ऑक्सीजन की कमी है वो पूर्ति हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट है, एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तदाब क्या होता है? तो वो होता है 120 टू 80 एम एम पर एच जी, ठीक है। तो ये 120 क्या होता है हिस्टोलिक, और 80 क्या होता है डायस्टोलिक। ये दो प्रेशर होता है। प्रेशर दो क्यों होता है? मान लीजिए ये हृदय है, यहाँ से खून पंप हुआ हमारे शरीर में, और एक होता है हमारे शरीर से वापस हृदय में आते हैं। तो अब ये जो जिस स्पीड से शरीर के सभी कोनों पे गया, क्या वापस उसी स्पीड से आएगा? नहीं आएगा। तो वही होता है, ये 40 का डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मतलब ये जो स्पीड से जा रहा है इसका स्पीड ज़्यादा है, 120 है, और वापस आ रहा है 80। तो हिस्टोलिक हो गया 120, डायस्टोलिक हो गया 80, ठीक है। नेक्स्ट है, दौड़ लगाते समय मनुष्य का रक्तचाप क्या होता है? तो वो ऑब्वियसली बढ़ जाएगा, क्योंकि आप स्पीड दौड़ रहे हो, ब्रीदिंग हाई है तो ब्लड प्रेशर भी हाई हो जाएगा, ठीक है। और उसके उल्टा आप देखो, जब कोई व्यक्ति सो रहा है तो उसका ब्लड प्रेशर क्या हो जाएगा, घट जाएगा। जब आप सोते हो तो बीपी लो हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, आरबीसी की संख्या किस यंत्र से ज्ञात की जाती है? हमारे ब्लड में कितनी मात्रा में आरबीसी है वो हीमोसाइटोमीटर से ज्ञात की जाती है। वेरी इंपॉर्टेंट, इसको नोट डाउन कर लीजिए। तो आरबीसी की संख्या को ज्ञात किया जाता है हीमोसाइटोमीटर से। नेक्स्ट है, हीमोग्लोबिन में लौह पदार्थ का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो जो हीमोग्लोबिन में लौह पदार्थ पाया जाता है उसका नाम है पोरफायरिन, ठीक है। ये बहुत बार पूछा गया, पोरफायरिन। नेक्स्ट है, मानव शरीर में रक्त का पीएच फैक्टर कौन सा अंग नियंत्रित करता है? तो पीएच फैक्टर जो वो किडनी नियंत्रित करती है। वेरी इंपॉर्टेंट है, मानव शरीर में रक्त का पीएच फैक्टर जो होता है वो हमारे किडनी नियंत्रित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, एक सामान्य व्यक्ति के 100 एम एल खून में कितना कोलेस्ट्रॉल रहता है? तो कोलेस्ट्रॉल की मात्रा 50 टू 100 एम जी होता है। 100 एम एल में 50 टू 100 एम जी कोलेस्ट्रॉल होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, रक्त प्लाज्मा का रंग कैसा होता है? तो ये रंगहीन होता है, कलरलेस होता है, क्योंकि इसमें कोई पिगमेंट नहीं पाया जाता, इसलिए इसका कोई कलर भी नहीं होता है प्लाज्मा का। नेक्स्ट है, सामान्य व्यक्ति का अनुशीलन रक्तदाब कितना होता है, मतलब डायस्टोलिक। तो जो मैंने बताया ना, वापस जो आती है वो 80 एम एम पारे से होती है, 80 एम एम पर एच जी इसको बोला जाता है, पारे के नहीं, इसको 80 एम एम पर एच जी बोला जाता है, ठीक है। पारा में इसका जब प्रेशर देखा जाता है तो 80 एम एम का देखा जाता है, जो वापस आता है उसको अनुशीलन हिंदी में बोला जाता है, लेकिन डायस्टोलिक आप याद रखो। नेक्स्ट है, सामान्य व्यक्ति का सिस्टोलिक रक्तदाब कितना होता है? तो 120 मैंने पहले ही बता दिया, इसको प्रकुंचन दाब भी कहा जाता है, ओके। नेक्स्ट है, सामान्य स्थितियों में हृदय से आने वाला रक्त कितना प्रतिशत भाग गुर्दे को मिलता है? तो इसमें 24% भाग ही गुर्दे को मिलता है, किडनी को 24% भाग मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, आर एच फैक्टर के खोजकर्ता कौन है? तो ये लैंडस्टीनर है, वो बीनर है। तो आर एच फैक्टर को लैंडस्टीनर वो बीनर ने खोजा था। नेक्स्ट, रुधिर वर्ग ओ धारण करने वाले व्यक्तियों में कौन सा प्रोटीन पदार्थ नहीं पाया जाएगा? तो जिनका भी ओ ब्लड ग्रुप है उसमें एंटीजन नहीं पाया जाएगा, ठीक है। एंटीजन में ए और बी दोनों आते हैं, तो एंटीजन नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है, रुधिर वर्ग ए में एंटीजन ए होता है, रुधिर वर्ग बी में एंटीजन बी होता है, और रुधिर वर्ग ए बी जिसका है उसमें एंटीजन ए और बी दोनों होता है, इसलिए उसका ए बी होता है। ओके, चलिए एंटीजन क्या होते हैं मैंने पहले बता दिया, ए और बी को एंटीजन कहते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, आरबीसी के निर्माण के लिए किसकी उपस्थिति आवश्यक है? तो फॉलिक अम्ल की उपस्थिति आवश्यक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, आरबीसी के निर्माण के लिए फॉलिक अम्ल का आवश्यक होना बहुत जरूरी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के हृदय में सामान्यतः 72 बार प्रति मिनट स्पंदित होती है, जिसमें लगभग कितने लीटर रक्त को पंप किया जाता है? ये आपने देखे होंगे कि हमारे शरीर में एक मिनट में 72 बार धड़कते हैं, तो लगभग ये 5 लीटर रक्त को पंप कर देता है। तो आपको पता होगा 72 बार एक मिनट में ये धड़कते हैं, तो इस दौरान ये 5 लीटर रक्त को पंप करते हैं, ठीक है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सीरीज है। तो अभी के लिए इतना ही। आप लोगों को पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा, और चैनल को जो लोग सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत ही जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।